Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NMDC share के ऊपर, साथ ही साथ बात करेंगे NATIONALUM, MOTHERSON और TATA POWER SHARE के ऊपर। इन डिटेल में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाए। तो चलिए हम लोग एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। एनएमडीसी के शेयर के ऊपर अगर बात करेंगे तो स्टॉक में आज हम लोगों को तकरीबन साढ़े तीन परसेंट का एक अच्छा उछाल देखने को मिला। और अगर और भी अदर मेटल सेक्टर के स्टॉक में देखेंगे, steel authority of India, national aluminium, साथ ही साथ आपको Tata steel, Hindalco, Vedanta, JSW steel, सभी स्टॉक्स में एक अच्छा तेजी देखने को मिला। तो चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे लास्ट फाइव ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक सात परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है और लास्ट वन मंथ में स्टॉक जो है तकरीबन दो परसेंट की तेजी के साथ वन मंथ के हाई को क्रॉस करता हुआ दिख रहा है। तो चलिए आगे हम लोग बात करते हैं, चार्ट्स के ऊपर बात करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम लोग रेगुलर बेसिस पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स को पोस्ट करते रहते हैं। जिस किसी भी चार्ट में ब्रेकआउट होता है, जिस किसी भी चार्ट में एक अच्छा तेजी देखने को मिलता है, जहाँ पे भी कोई अपॉर्चुनिटी मिलता है, लाइव मार्केट हो, लाइव मार्केट के बाद हो, किसी सेक्टर में तेजी हो रहा है, किसी स्टॉक्स में तेजी हो रहा है, उन सभी इंफॉर्मेशन को ट्विटर और टेलीग्राम पे हम लोग लगातार पोस्ट करते रहते हैं। इसलिए अगर अभी तक आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। और इनकेस अगर आप खुद से ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस होने वाला है, क्या टारगेट होने वाला है, एवरीथिंग आपको डिटेल में क्लियर किया जाएगा। आपको कौन से ऑप्शंस को बाई करना है, कौन से स्ट्राइक प्राइस को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, एवरीथिंग यहाँ पे बताया जाएगा। अभी अगर देखेंगे तो last to last trading session में हम लोगों ने मारुति के ऊपर शेयर किया था, both future as well as options के थ्रू। थर्टीन थाउजेंड अक्टूबर के कॉल ऑप्शन टू हंड्रेड सिक्सटी सेवेंटी के लेवल पे ट्रेड कर रहा था और यहाँ पे हम लोगों का टारगेट था फोर हंड्रेड फाइव थर्टी। दोनों ही टारगेट आज जो है मारुति ने आपको दे दिया है और बहुत ही शानदार। फ्यूचर्स में भी अगर बात करेंगे तो फ्यूचर्स में भी हम लोगों का टारगेट था।
13,500 का, और वो टारगेट भी आपको अचीव हो गया है। तो लगातार हम लोग एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं। सारा डिटेल टेलीग्राम और ट्विटर पे अवेलेबल है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं NMDC share के ऊपर। एक बहुत ही बढ़िया बाउंस बैक नीचे के लेवल से देखने को मिल रहा है। सबसे पहले अगर हम लोग एनएमडीसी में बात करेंगे तो स्टॉक जो है आपको one nine two hundred to two hundred five six, ये एक इस स्टॉक के लिए सपोर्ट जोन है और यहीं से जो है स्टॉक आपको बाउंस करता हुआ दिख रहा है। इसके बाद अगर देखेंगे तो स्टॉक में यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हम लोगों को देखने को मिल रहा है और स्टॉक जो है आपको कहीं ना कहीं इस ट्रेंड लाइन के फॉर्मेशन को ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है। ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पे जो है एक स्मॉल रेसिस्टेंस था और आज जो क्लोज दिया है बिल्कुल इसी रेसिस्टेंस के पास स्टॉक ने क्लोज दिया है। तो कल अगर स्टॉक आज के हाई के ऊपर निकलना स्टार्ट कर देता है तो फिर इस स्टॉक में एक जोरदार तेजी हम लोगों को देखने को मिल सकता है, जहां पे कि आपको एनएमडीसी में पहला टारगेट मिल सकता है 250 का। इसके ऊपर अगर निकलता है तो 275 और फिर हम लोगों को यहाँ पे 285, 286 का भी लेवल देखने को मिल सकता है। मेटल सेक्टर में ऑलरेडी हम लोगों ने अपने ट्विटर हैंडल पे भी शेयर किया है, जो निफ्टी मेटल में एक ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है और मेटल सेक्टर में एक अच्छा तेजी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे, अगेन मेटल सेक्टर का ही स्टॉक है NATIONALUM. NATIONALUM अगर हम लोग यहाँ पे मंथली चार्ट पे देखते हैं, बहुत ही प्यारा चार्ट सेटअप यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखेंगे एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट 138 के लेवल पे देखने को मिला। इस मल्टी ईयर ब्रेकआउट के बाद अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिला। स्टॉक प्रीवियस 3-4 मंथ से कंसोलिडेट कर रहा था और अब यहाँ पे वापस से स्टॉक जो है इस कंसोलिडेशन जोन को ब्रेकआउट करता हुआ दिख रहा है। Next two trading session crucial होने वाला है, क्योंकि टू ट्रेडिंग सेशन के बाद मंथली कैंडल आपको यहाँ पे क्लोज होगा। तो डेली बेसिस पे एक अच्छा यहाँ पे चार्ट सेटअप दिख रहा है। इस स्टॉक में हम लोगों को तेजी देखने को मिलेगा जब स्टॉक 209 के लेवल के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट कर देगा। एक बार स्टॉक 209 के लेवल के ऊपर निकल गया तो फिर यहाँ पे हम लोगों को एक चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट दिखेगा, जो कि स्टॉक जो है 160 टू 170 डाउन साइड में सपोर्ट जोन, ऊपर की साइड में जो है आपको 209 टू 200 ये एक ऊपर की साइड में रेसिस्टेंस जोन और इसी लेवल के पास ट्रेड कर रहा है। 209 के ऊपर इस स्टॉक में एक जोरदार तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टॉक ऊपर की साइड में 250 260 के लेवल तक आता हुआ दिख सकता है।
थर्ड स्टॉक की बात करेंगे, थर्ड स्टॉक है मदरसन। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, बहुत ही शानदार रैली इस स्टॉक ने बना के दिया है और वापस से कंटिन्यूअसली जो है इस स्टॉक में तेजी देखने को मिल रहा है। डेली चार्ट पे अगर देखेंगे एक बहुत ही प्यारा फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखेंगे तो स्टॉक जो है इस लेवल पे रेसिस्टेंस फेस कर रहा था, आज बहुत ही प्यारा जो है यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, एक रेंज में ट्रेड कर रहा था और यहाँ पे कंटिन्यूअस रैली देखने को मिला। तो इस स्टॉक में जो है एक शानदार ऊपर की साइड में हम लोगों को और भी ज़बरदस्त रैली देखने को मिल सकता है। स्टॉक शॉर्ट टर्म में अगर बात करेंगे तो 275, 285 के लेवल तक भी जा सकता है। यहाँ पे हम लोगों को डेली बेसिस पे एक मल्टीपल इनसाइड कैंडल का भी ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। एक छोटा सा स्टॉप लॉस जो है टू हंड्रेड एंड, अ, 200 के लेवल के नीचे हम लोग यहाँ पे प्लेस करके डेली क्लोजिंग बेसिस पे रख सकते हैं। ऊपर की साइड में जो है इस स्टॉक को 240, 250 के लिए इमीडिएट शॉर्ट टर्म और उसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर 300 तक का भी लेवल देखने को मिल सकता है। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे TATA POWER. TATA POWER stock अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। एक इनसाइड कैंडल का ब्रेकआउट हम लोगों को इस स्टॉक के भी डेली चार्ट पे आता हुआ दिख रहा है। स्टॉक का कैंडल जो है आज काफ़ी अच्छे तरीके से क्लोज हुआ है, ऑल टाइम हाई पे स्टॉक क्लोज हुआ है। यहाँ पे भी अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है एक चैनल पैटर्न में ट्रेड कर रहा था और अब जो है यहाँ पे आपको चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है। स्टॉक अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो है अप्रैल मंथ से ही लगातार इस रेंज में ट्रेड कर रहा था और अब जाके फाइनली इस रेंज का ब्रेकआउट हो चुका है। तो हम लोगों को पता है कभी भी किसी भी स्टॉक में अगर रेंज का ब्रेकआउट होता है तो टारगेट क्या होता है, टारगेट होता है ये पूरा डेप्थ, और यहाँ पे जो पूरा डेप्थ है ये है आपको 75 पॉइंट का, यानी कि ऊपर की साइड अगर हम लोग यहाँ पे 70-75 पॉइंट को प्रोजेक्ट करते हैं तो हम लोगों को 550 तक का टारगेट इस स्टॉक में इजीली देखने को मिल सकता है। तो TATA POWER को जितने भी लोग होल्ड कर रहे हैं कंटिन्यूअसली होल्ड करके रख सकते हैं। अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो फ्रेश बाइंग भी आप करंट लेवल पे कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।